So introduction of intellectual development, intellectual development related to the cognitive abilities and capacities और जैसे के mental abilities और capacities जो हैं वो जसे जैसे mature होती हैं, जैसे जैसे grow करती हैं वैसे वैसे intelligence जो है हमारी वो भी सासत grow करती है intelligence के बारे में different concepts हैं, कि ये hereditary factor है चुके इसलिए जो भी बच्चा अपनी intelligence ले के आता है वो अपने jeans में ले के आता है, कम है या ज्यादा है, तो हम उसको बढ़ा नहीं सकते मतलिफ किसम की जो इसके बारे में theories हैं वो ये हैं तो हम आज discuss ये कर रहे हैं कि intellectual development जो है, वो किस तरह से जो होती है, उसमें बच्चे किस stage पर क्या सीखते है और किस सरह से ये with the passage of time and age ये grow करती है और mature होती है इसमें सबसे पहले जो cognition is the study of, what is the cognition, cognition is the study of thought process or activities of human mind which lead to the acquisition of new knowledge and skills, cognition जो है ये आप मारी तमाम mental activities जो है उसको run करती है जो आप सोचते हैं, अच्छा या बुरा और creative या critical thinking, ये सारी thinking जो है हमारी cognition के साथ related है तो इसलिए cognition जो है ये cognitive activities जो है ये उसी वक्त जो है enhance होती है ये increase होती है जब आप अपनी cognitive skills जो है आप किसी ना किसी इस तरह के काम में मुसरूफ होते है जो कि आपकी दिमागी सलाहितों को बढ़ाने वाले होते है उसमें जो है वो creativity जो है ये भी आपकी mind के अंदर से भी आती है और activities में involved होने से भी आती है तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जो thought process है वो आपको इस वक्त improve होता है या आपकी information आप उस वक्त acquire करते हैं जब आपकी mental abilities जो है वो strong होती है तो strong एक तो आप अपनी हेरिडिटी में लेके आते हैं जी आपकी जो जहानत है वहां से आती ही दूसरा आप अपना environment इस तरह का provide करते हैं जिसमें आप ऐसे कामों में बस्रूफ होते हैं जिससे creativity और critical thinking जो है मजीद इंप्रूव होती है honestly speaking हम एक छोटी सी जो general एक इसके बारे में बात ये है कि terrorist भी कहते हैं और doctors भी कहते हैं कि हम अगर body के वो parts जिनको हम उनको use नहीं करते हैं तो ऐसा ऐसा उनमें blood circulation जो है वो नहीं होती और वो dead होना शुरू हो जाते हैं इसी तरह से अगर आप अपने mind को use नहीं करते हैं तो वो भी आइसा ऐसा dead होना शुरू हो जाता है तो किसी को आप positive mind कहते हैं किसी को आप sick mind कहते हैं sick mind वो ही होता है क्योंकि उसने उस environment में जो है वो वक्त गुजारा जहां पर psychologically उसको ignore किया गया या psychologically उसको torture किया गया और या उसने अपने इर्दगित का जो महौल देखा अपने parents को देखा अपने घर का महौल देखा वो सारे का सारा जो है वो इतना disturbing था जिसके वज़े से वो से एक mind and dust की तरफ चला गया तो cognition जो है यह deal करती है हमारी तुमाम mind की capacities को और abilities को जिसके साथ हम सोचते है हमारी सोच कैसे पैदा होती है हमारी सोच जो है वो हमारे environment के साथ साथ जो है वो change भी होती है और पैदा भी होती है और जिस किसम के environment में हम अपना time ज्यादा spend करते हैं उसी तरह की सोच जो हमारी develop होना शुरू हो जाती है इसमें intelligence is thought of a combination of different attributes for example the ability to solve problems and adapt and learn from experiences, creativity and interpersonal skills अच्छा adaptation जो है या अपने आपको adjust करना ये भी एक जहीन आदमी का काम है हर महौल में अपने आपको adjust कर लेना ये हर एक इनसान की बस की बात नहीं है क्योंकि हर महौल जो मुख्लिफ होता है उसमें adjustment के लिए आपको intelligence की जरूरत होती है intelligent आदमी जो है वो मौका महाल की मुनास्पत से action लेता है और हमेशा बेवकूफ उसको हम कहते हैं जो के मौका महाल की मुनास्पत से काम नहीं करता और हाम हाक किसी की लड़ाई में कूद पड़ता है उससे ही होता है कि वो नुकसान उठाता है तो हम intelligent आदमी उसको ही समझते हैं जो अपने आपको बचा के उस महाल से जो है वो अपना काम भी कमटीट कर लेता है और अपने आपको किसी लड़ाई में involved भी नहीं करता है वो नई चीज़ क्रियेट कर सकता है और अगर वो already उसकी कोई creation है तो उसमें मजीद जो है वो तबदीलियां ला सकता है तो ये intelligence जो है बड़ी important है इनसान को comprehensively जिन्दगी गुजारने के लिए फिर आगे कुछ लोग समझते हैं कि intelligence is a single capacity जे general intelligence जो हमारी पास आती है जीन्स से हम सारी जिन्दगी उसके साथ ही जिन्दगी गुजारते हैं उसकी मदद से हम अपनी जिन्दगी को असान करते हैं कुछ लोग कहते हैं कि जहानत जो है वो एक entity नहीं है बलके वो combination of different attributes or abilities है और एक किसी ने कहा कि जहानत और उस खास जहानत की वज़े से आपके interest different हो जाते हैं और आप एक खास मिदान में जाके जो है वो कार हाई नुमाईयां जो है वो सर अंजाम देते हैं तो ये मुख्लिफ किसम के थेरिस जो है उनके मुख्लिफ किसम के views हैं कोई इसको single entity कहता है को इसको combination of attributes कहता है बाहल जो भी जहानत की एक definition conclude होती है और ये जो हम बात कर रहे हैं कि इसकी development कैसे होती है तो birth के साथ ही जैसे ही बच्चा जो है इस दुनिया में आता है उसकी उस intelligence को जो है exploration का मुका मिलता है और साथ साथ अमर के साथ और वक्त के साथ और महौल के साथ उसकी intelligence जो है वो improve होती जाती है तो ये सारे factors तो ये सारी forces किसी भी बच्चे की या इनसान की intelligence जो है उसको improve भी कर सकते हैं और महौल आपकी intelligence को मजीद suppress भी कर सकता है तो heredity और environment दोनों मिलके intellectual development में अहम जो है को किरदार अदा करते हैं